असलामलेकूम एवरिवन वेलकम बैक टू मैं चानल में आगए एक और नीव रेसिपिक के साथ सो फ्रेंड्स मेरे पास करका थोड़ा सा बेसन का घोल बचा हुआ था तो हम इसी को इस्तेमाल करने वाले हैं और नया मतलब कि जो चीज है उसको ही हम राख रियूस करेंगे तो मेरे पास तोड़ा सा बेसन था मुझे कुछ चीज़े बनानी थी तो मैं थे इसी को मैं यूस करूंगी तो मैंने तीन चमछ बी बैसन लिया है इसमें 2-1,5 चमच मैदा डाला है क्योंकि 3 चमच मैने बेसन लिया था कि अगर आप 5 चमच बेसन ले रहे हो तो 1,5-2 चमच आपको मैदा लेना है क्योंकि मैदा बहुत क्रिस्पी करता है किसी भी चीज़ को इसलिए और बैटर बे ठेक हो जाता है फिर उसमें मैने डाला है नमक मिर्च ठीके मिर्च अब कोई से भी यूज़ कर सकते हो बस फिर इसका अच्छा सा थिक सा बैटर बना लेना है क्योंकि हमने इसे मैदे को रेस्ट देना है जितना जाद आप इसे अराम दोगी यह अतना अच्छा सा गोल बनके रेडी होता है तो मैंने इसमें थोड़ कर ले रहे हूं तो यहां पर मैंने पुदीना लिया है जितनी कॉंटिटी में पुदीना लोगे ना फ्रेंस उसका हाफ आपको लेना है धनिया धनिया से स्मेल बहुत अच्छी आती है पुदीना खटा करेगा इसलिए और तीके के लिए हम मिर्ची उसकर रहे है हरी मिर्च कि अधनिया थीक हो जाया है आइस हमने क्यों डाला है क्योंकि चटनी जितनी थंदी होगी उतनी जादा औरीजनल कलर में रहेगी क्योंकि मिक्सी जान में जब को चीज़ डालते हो ना इस पर चटनी तो गरम से वह काली पढ़ने लगती है इसलिए चटनी को आप हमेशा थ बड़ी साइं जी सब्सक्तेश्टे सब्सक्राइब ये से पतला पतला स्लाइस एकना स्वरस से उगा है सब्सक्राइब करना है पहले तो आप करो कि नहीं जो मोटा आप काटोगे तो मैं कुछ को जाधी पतला करने के चक्कर में भी तूट भी रहे थे और फिर मैं आपको दिखाते हैं कि मैंने पतली-पतली उसी से बहुत सारे उजयेंगे फिर हमने बहुत अच्छे से इसको वाश करना चाना आप दो-तीन पानी से करना है वह यहोगा इसताषी पानी में रख्पर हरोतार होस् rupees यह सौफ्ट रहेंगे कालें नहीं पढ़ेंगे तो आप हम अपने पेसं को देख लेना नहीं भी हमारा थेक 이제 में घरी lle धनिया डालेंगी हरी धनिया दलेंगे फोलेंगे तो एप्कोड़ें प्होल लेंगे पर येलिख perfectly लाल मिल्च निए आप तो बस आलू में हमारे थोड़ा सा पानी था तो बस हमने इसे अच्छे से मिक्स करना है मिक्स करने के बाद फोरान हमें इसे फ्राइ करना है थोड़ी देर रुखोगे ना तो यह और पानी छोड़ने लगेगा इसलिए फ्लेम को नॉर्मल ही रखा है मैंने जादा हाई नहीं रखा है नॉर्मल इसलिए रखा है तो बचले ख़ाएंगे तो थोड़ी बहुत रहेंगे वो जले जले से लगने लगते हैं और रमजान है इसलिए हर दिन ट्राई करूंगे एक लेशार के साहथ आऊं और मेरा व्लॉग देखना ना भूलियों से मैंने बहुत सारी रेसिपी एक हे वीडियो में बताये हुई है प्रपर रमजान में अब एक रमजान में क्या बना सकते हो एक दिन वह सारी चीज़े बताई हैं जो बहुत इजी तरीके से मैंने बताई है नहीं देखे तो ज जाके देखो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी और बहां नहीं दिया तो चैनल पर जाके मैंने देखो जरूरू मिल जाएगी ठीक है बस हमारे पकोड़े भी क्रिस्पी एक दब रेटी हो चुके हैं और हम इसे सर्फ करेंगे अपनी थंडी थंडी घ्रीन चटनी के सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत बूलना इस साल का टागेट है टेम के सब्सक्राइबर और मोनेटाइज कराना है ठीक है सपोर्ट किरो यार चलो मिलते हैं रेक वीटियो में लाइक शेयर और सब्सक्राइब